पिछले पार्ट में हमने आपको यह बताया था कि टेलीसाइकिक्स की पावर आखिर होती क्या है और ये कैसे काम करती है, और उसमें आपको बताएंगे इस पार्ट में कि टेलीसाइकिक्स की जादू शक्ति किस तरह आपके जीवन को अच्छा बना सकती है। इसमें जादू का मतलब क्या होता है? जादू का मतलब होता है कि बहुत से तरीकों का यूज़ करके अपने रिजल्टेंट यानी कि जो हम इच्छा करें वह हम पा सकें, यानी कि किसी भी तरह का जादू यूज़ करके हम अपनी इच्छाओं को पाना चाहते हैं। और कई लोग कई तरह के जादू की बात करते हैं, जैसे कि लोक संगीत का जादू, वसंत का जादू, किसी की सुंदरता का जादू। और जादू भ्रम उत्पन्न करने की कला को भी कहते हैं, जैसे कि मनोरंजन में हाथ की सफाई द्वारा, जादूगरी और बाजीगरी द्वारा, या किसी हैट में से खरगोश को निकालना या किसी इंसान को गायब कर देना, ये सभी जादू के ही एक प्रकार हैं। ज़्यादातर लोग अज्ञात शक्तियों के प्रभाव को जादू कहते समझते हैं। बहरहाल जादू एक सापेक्ष शब्दावली है और क्लियर है, यदि आपको किसी भी प्रोसीजर का ज्ञान हो या नॉलेज हो तो आप उसे जादू का काम नहीं समझेंगे। आज भी संसार के कई दूर दराज के इलाकों में ऐसे आदिमानव भी रहते हैं जो एरोप्लेन, रेडियो, टेलीविज़न या रिकॉर्डिंग मशीन आदि को जादुई वस्तुएं ही मानेंगे। आज से 150 से या 200 साल पहले अमेरिका में भी इन्हें जादुई माना जाता था। आज हम यह बात जानते हैं कि अंतरिक्ष यात्री कैसे चांद पर पहुंचने में कामयाब होते हैं, इसलिए हम इसे जादू नहीं कहते। बहरहाल इतना समझ लें कि सभी शक्तियां अज्ञात प्रकृति की ही होती हैं। सभी चीज़ें आत्मा से आती हैं। हमें आत्मा दिखाई नहीं देती, लेकिन हम खुशी के भाव को महसूस कर सकते हैं। हम खेल की भावना को, संगीतकार की भावना को, बोलचाल की भावना को, अच्छाई को, सत्य को, किसी की ब्यूटी को या सौंदर्य के भाव को अपने दिलो दिमाग में हिलोरे मारते रहते हैं। और किसी भी धर्मशास्त्री या धर्मगुरु ने ईश्वर या आत्मा को कभी नहीं देखा है, लेकिन हम ईश्वर की उपस्थिति और शक्ति का इस्तेमाल अपने जीवन के सभी पहलुओं में कर सकते हैं और करते भी हैं। मिसाल के तौर पर हम यह नहीं जानते हैं कि इलेक्ट्रिसिटी है क्या, हम तो बस इसके कुछ इस्तेमालों के बारे में ही जानते हैं। यह शक्तियाँ हमारे लिए आज भी अज्ञात हैं और रियल में हम सभी लगातार जादू का ही अभ्यास करते हैं। हम अपनी उंगली को उठाने की इच्छा करते हैं, ये एग्जाम्पल एक, और लो अदृश्य शक्ति हमारे मन की इच्छा के अनुसार प्रतिक्रिया करती है, लेकिन हमें सटीकता से पता नहीं होता कि हम अपनी उंगली कैसे हिलाते उठाते हैं, मीन्स इसका रियल रीज़न क्या है। और सुकरात ने यह कहा था कि सिर्फ एक उंगली उठाने मात्र से ही आप आसमान के सबसे दूर के सितारे को विचलित या उसको उसकी पोजीशन से हटा सकते हैं। आप महसूस करेंगे कि हम सभी अपने भीतर की जादू शक्ति से पर्याप्त परिचित होते हैं, जबकि रोज़ की संसार में जब हम अपने रोज़ की दैनिक जीवन में इसका नाम नहीं पुकारते हैं तो भी।
हम इसकी जादुई पावर्स का यूज़ करते रहते हैं और सभी को अपने अंदर की जादू शक्ति का ज्ञान होता है, लेकिन वो जिस जगह पर उसकी ज़रूरत होती है वहीं पर उसका यूज़ करता है। और अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ताकि हम इसका नेक्स्ट पार्ट जब भी अपलोड करें तो आपको इसकी नोटिफिकेशन तुरंत ही मिल जाए। और आपने अभी भी इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दें और प्लीज़ कमेंट करें कि आप क्या ऐसे ही टॉपिक का वीडियोस चाहते हैं या FACTS वाली वीडियोस पर।